हिंदी नाम इस औषधि का चाकसू है। इसको चाकसू या फिर चिरोटा के नाम से जाना जाता है। दोस्तों, ये पमाड़ की ही प्रजाति का पौधा है और इसकी पत्तियां और इसके फूल देखने में पमाड़ की भांति लगते हैं, बस अंतर है तो इसकी फली में। दोस्तों, ये इस चिरोटा की फली है और इसको चाकसू बोला जाता है। हिंदी में नाम इसका चाकसू या वन कुल्थी के नाम से जानते हैं। कुल्थी की नाई इसकी फली होती है। इसको बानर भी बोला जाता है। संस्कृत में इसको चतुष्या या अरण्य कुलस्थिका यानी कि वन कुल्थी भी बोलते हैं। मराठी में इसका नाम चिमड़, चिनोल और हिंदी गुजराती में इसका नाम चमेड़ या चिमेट है और लैटिन में इसका नाम केसिया एवसस नाम बोला जाता है। ये इसकी पत्तियां आप देखिए, ये चाकसू की पत्तियां हैं और इसके जो बीज है ना, वे बीज इसके रुक्ष होते हैं। रुक्ष यानी कि थोड़ी उष्णवीर और कसाय तिक्त और शीतवीर, विपाक में कटु एवं ये कफ और पित्त का शमन करते हैं। तो जो श्वास के रोगी होते हैं, जिनको बलगम में खांसी में बलगम आता है, वे इस बीजों को लेकर के और पीसिए और पीस करके इसमें थोड़ी सौंठ का चूर्ण मिला करके शहद के साथ सेवन करेंगे तो दमा और खांसी में आराम मिलता है। बलगम में जो सीने में जकड़ जाता है कफ, जब सीने में दर्द होता है तो ऐसे रोगी इसका प्रयोग कर सकते हैं। दोस्तों, ये मूत्रकृच्छ में और अश्मरी में बहुत ज़्यादा लाभकारी है। मूत्रकृच्छ में जहाँ पर पेशाब रुक रुक के आती है या जलन होता है तो ये मूत्रकृच्छ को दूर कर देती है और अश्मरी का ये भेदन करती है। पथरी में ये बहुत ज़्यादा लाभकारी है। अगर मूत्राशय की पथरी है या फिर गुर्दे की पथरी है तो उसमें आप इसका प्रयोग करें, ये तोड़ तोड़ के बाहर निकाल देती है। और दृष्टिमांद, जिनको दृष्टि थोड़ी धीमी है या दृष्टि में कोई दोष है, आंखों में कोई खराबी है, लालिमा है, आंखों में जलन पैदा होती है, खुजली या सूजन आती है, तो इनके पत्तियों को पीस करके लुगदी बनाएं और अगर आंखों के आसपास रख लेते हैं या आँख ही बंद करके उसके ऊपर पट्टी सी बना के रख लेते हैं इसको, तो आंखों में ये बहुत शांति प्रदान करती है। और नेत्राभिनंदन इसका प्रयोग किया जाता है तथा इसका काजल बना करके आंखों में लगा सकते हैं, तो बहुत ज़्यादा गुणकारी है ये चाकसू। दोस्तों, ये चाकसू और इसको चिरोटा बोला जाता है, आप इसको ध्यान से देखिएगा।